है फ्रेंग्स गूड आप्टरनून गूड मॉर्णिंग गूड इबिनिंग यह तीन इक साथ इसलिए कह दिता कि आप जब भी हमारे वीडियो दखो हमारी दिवा आप लोग के पास पहुंच जाए तो फ्रेंग्स तले बिना किसी कि करते हैं आज का वीडियो सुरू तो क्या लिए यह पीर हैं लेजर होता है दोनों का यह इसके वैसे मैं कुछ बी समझाना चाहता हूं यह समझति नहीं इसके वैसे संदाने को वक्ति में थोरा सा वह वाइस हो गया बहस बाजी में कुछ नहीं बस फोन को हाथ में लिया और जितना मेरा व्यां-पावर नहीं था उस फ्रुंस वाले विडियों सुमाज़ दॉड़ लिए था हम नहीं कि अग DI तो इसी बीच ये फोड़ दी यह बताओ नो केमिकल रीक्षन क्या है कि दिमाग में केमिकल रीक्षन ना वो कर रहा है मतलब कुछ भी मैं बोलू इनको बुड़ा ही लगता है बाकि दुनिया को अगर आप लोग को भी बताओ ना तो सही लगेगा बट इनको गलत लग रहा है ठीक है परें तो हम कुछ शेयर करना चाहते हैं आप में मुदा पाते हैं वह में मुदा यह दोस्तों कि अगर आप लोग किसी के पास भी Redmi Note 10 Pro Max इतना बड़ा फोन है बहुत ज़्यादा नहीं है सिर्फ बैश्टेस आत पड़ता है आया ना तो उसको ठीक राने के लिए कैस कैसा मुकसत करना पड़ता है कैसे होता है तो वह फोन से मैं शूट कर रहा हूं तो चलिए उसके बारे में आपको दिखाते है कि मैं किस तरह से दर्भांगा सीटी में या मैं सर्विस सेंटर पेटोल पांप मिर्जापूर के पास मैंने ठीक करवाया हुआ था स्पोंसर कर तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों मैं अभी बैठा हुआ हूँ मॉइल रिपेरिंग सेंटर सर्विस से कहते हैं जो कि स्पेसिली ऑथोराइज है या माई कंपनी से और मेरे हाथ में आप लोग देखते हैं यह हैं पैसे जो कि मैं यहां पर देखे पन वापस लेने वाल हूँ मेरे पीछे आप लोग देख सकते हैं यह माई की ब्रैंडिंग है जो कि फुली ऑथोराइज है कंपनी से यह माई शूमी से और यह मेरे हाथ में पैसे जो कि 6,000 है यह रहा मेरा फॉन जाकि पीछे से कितना कूट चुका है मैं यह पीछे से ठीक नहीं करवाया कुछ क रहे इन अंकल जी को देने वाला हूँ आप लोग वहाँ पर जाहेंगे तियो आपको जरूर दिखे बिल कि लिए करने के बाद हम यहांसे निकलेंगे बाहर और देखिए जैसे हम बाहर निकले हैं हमारे हाथ में ही बिल का जुँ है पेर हमको दिया गया है इसमें लिखा तांच जार नौशो नौबेल पर हमें खर्च करना परा है वेजिनल जिसले लगवाने के लिए और अच्छे से मोगाल को फिट करवाने के लिए तो यहीं था आज का सीनि आपको मैं बहुत प्यार करता हूं देखा मैंने फोन भी ठेकर आ लिए तो फोन देखी लिए आप लोगों ने हम ठेकर आ लिए कुल मिला को खर्चा आया है वह इतना है कि 6,000 है 69,990 ठीक है 5990 आये है 6990 यह किसा हो रहा मतलब 5,990 ठीक है इतना मतलब को मिला के 10,000 के कम हाँ कुल मिला के 6,000 है इतना खर्चाया है बैक पैनल का 1800 के रहे थे आयनर हमने सोचा कि बैक पैनल नहीं ठीक बाते क्योंकि इस फोन को अब हम जदा यूजरी नहीं करेंगे पैसे आ जाएंगे पैसे आ जाएंगे तो हम फिर नहीं फोन कर देंगे और इस वार कुछ अच् अच्छी दांसु वाला जिसमें बलौर बैक्गरंड बला शूट हो फिर अच्छे अच्छे आप लोग को वीडियो देखनों के में लेगा अच्छे सिमझते रहे और हम सहात में रहने भी बाले हैं भाया फिलाल की हम अके लिए अपर और वहां पर तो आप लोग कमेंट कर कि अच्छी आप लोग करने वाले हैं तो इसलिए आप लोग इनको कमेंट करके बताए कि यह किस तरह के लिए शूट करके दिखाए ठीक दर्भंगा का बात बताओ तो ठीक है नेक्स्ट वीडियो मैं उसी पर बनाऊं कर तो मेरे पास कितना टाम रहे थे ठीक है आप लोग तो आप ना एक ब्लोग दो तीन दिन में भी डाल सकती हो हाँ जरूर ख़र ना कि आप डेली डालोगे मैं भी कभी-कभी डाल रूंपली मैं भी मुझे बहुत ज़्यादा नराज हो आज मैं आपको बता दूं मुझे आज दर्भंगा जाना था और गलती से मैं शुआ गया अरशिया के ओजर से ना आसमान शुता हुआ जा रहा है यूक्रेयन रस्या को ज़र से तो इसने बोला कि एक एक स्लिंडर और भड़तो ताकि एक-दो मिने-चार मिने चलता रहेगा मैं कहता हो कि तर भंगा चलते हैं हम लोग फिर क्या ज़र रहे यहां पर फिर बोलती कि पताब ले जाओ जाने ला जाओ आप दर भुना चलो जुट बोल रहे हो ना सच बोलते हैं सच बोलती हैं कि इनके सामने में सारा प्लानिंग कर रहा है मैंने ठीक है फिर भी यह बोलते कि नो इस बंदे के बाद का विश्वास ही कौन करता है मैं तो लूट गया बरबाद ह इजद ही नहीं कोई विश्वास ही नहीं क्या प्लानिंग करने में कोई कसर नहीं छोड़ते बट सिर्फ प्लानिंग ही करते हैं लोग कहीं पे जाके रहने में फ्लाइट में गैस चाहिए सिलिंडर चाहिए चुला चाहिए सराब अरतन सामान सब चाहिए बेरोरे सब चाहि इतना पैसा तो है नहीं हमारे पास कम से कम 12,000 खाल देए कि एक मेंने के इंसाइड हम उनमन्थ चले जाएंगे दरभंगा रहीने के लिए जूट नहीं बोलती है हम परियास कर रहे हैं अज आएंगे चले जाएंगे चले बात को छोड़िए वीमुने मेरे काम अढ़ाई है आ पाइब टुटा फुटा हुआ है पानी जमा हुआ है पानी नहीं निकलता है पता रहे रहे सब स्फाकिए गया हो फिर भी प्रेसान करके रख दीए जब ककर दिया तो पैप सब्सक्राइब बताओ क्या है प्रॉल्म प्रॉलम यह है दिल में खायाल आ पानी खलासने का जोगार करते हैं और इस तरह से पानी जमा हुआ है कि डर भी लग रहा है स्वाना क्या हो रहा है यहां पे पानी में ना चल ला पर इसलिए जुगार है यह देशी जुगार है तो यहां पे आप लोग देख सकते हैं मैं अंदर पहुंच चुका हूँ जो कि बहुत ही दूर है यह हमारे घर का ही पीछे का गली है जिसमें पाइप फूट चुका था और बारिस का पानी पूरा उधर ट्वालेटी बनाया लास्ट में उसी में गिर रहा था तो मैंनों निकाल लिया है उसको ठीक करने के लिए फिर साइकल से वापास आ रहा हूं विल्टा चलाते हुए ताकि पानी मना जाना पड़े लेकिन होगा यह होता है जो होना होता है वो तो कही रहता है तो देखिए अभी जो है यह साइकल पर से गिर जाएगा और मुझे उतरना ही परा यह पाइप ले लिया फिर बाहर आऊंगा उसको ठीक करके देखिए अब चर रहा हूं उतने ओपर सीरी उड़ी है नहीं तो गिरने लगा था मैं लेकिन फिर किसी तरह चड़ गया और आप लोग देखिए इस पाइप को इसी पाइप को अभी मैं ठीक करके पिर नीचे उत्रोंगा और पिर आगे बढ़ूँगा कि हमने कितने मघर सच्च पाइत खराब हुआ था उसको मैं ठीक किया है उसको फेबीकल लाकर चिपका दिया है और देखती है कितना कारगार हो साबित होता है काम करता है कि ने करता है तो अब तभी पता चले का जब यह मस्क्यूट लग रहा है ना मस्क्यूटो यह फीश बड़ फलाए आपका फलाए करोगी फलाए करो फलाए इसे करो इसे